What's up guys, welcome back once again. So दोस्तों, आज हम लोग एक डिफरेंट तरह की फिल्म एक्सप्लेन करने वाले हैं जिसका नाम है सूली। ये काफ़ी बेहतरीन अमेजिंग कहानी है। इस मूवी को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने एक नया चैनल स्टार्ट किया है वेब सीरीज़ एक्सप्लेन करने के लिए। तो अगर आपको वेब सीरीज़ देखने में इंटरेस्ट आता है तो डेफिनेटली जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए इस मूवी पर आते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस पूरी फिल्म की कि ये कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। तो चलिए मूवी की शुरुआत करते हैं। मूवी शुरू होती है और हमें एक अमेरिकन एयरलाइंस का जहाज़ दिखाया जाता है जो कि हडसन नदी के ऊपर से उड़ रहा होता है, लेकिन तभी उसमें कुछ खराबी आ जाती है जिसके कारण उसके दोनों इंजन में आग लग जाती है, जिससे कि सारे यात्री काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। कैप्टन को ये बात पता होती है कि ये प्लेन में बैठे हुए यात्री की जान अब वो बचा नहीं पाएंगे और आखिर में वही होता है जिसका हमें डर था। ये प्लेन एक बिल्डिंग से जाके टकरा जाता है और सभी लोग मारे जाते हैं। लेकिन दोस्तों तभी हम देखते हैं कि ये सिर्फ कैप्टन का एक सपना होता है जो कि अब टूट चुका है। अब इस सीन के बाद हम एक रनवे को देखते हैं जहां पे एक यूएस एयरवेज का जहाज़ उड़ान भरने के लिए तैयार हो रहा है। इस जहाज़ के कैप्टन होते हैं चेस्ली सूली और को पायलट होते हैं जेफ। और ये जहाज़ अपने साथ 160 पैसेंजर को लेके हडसन एयरपोर्ट से उड़ान भरता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस जहाज़ के कैप्टन सूली को 42 साल का जहाज़ उड़ाने का तजुर्बा है और वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस पायलट है। लेकिन दुर्घटना को कोई रोक नहीं सकता, ये हम सभी लोग जानते हैं। और वहीं दूसरे पायलट जिनका नाम जेफ होता है, उन्हें थोड़ा कम तजुर्बा होता है। जेफ काफ़ी मजाकिया टाइप का आदमी होता है दोस्तों, और वो कैप्टन से काफ़ी मजाक भरी बातें करता है। अब जहाज़ में सभी पैसेंजर काफ़ी खुश होते हैं और जहाज़ को उड़े हुए 1 घंटे के करीब हो जाता है। पायलट और को पायलट दोनों काफ़ी आराम से प्लेन को अपनी मंजिल तक पहुंचाने में लगे होते हैं। लेकिन तभी उसी टाइम सुली को एक पंछियों का झुंड दिखता है जो कि सीधे आकर इंजन से टकरा जाता है और दोनों इंजन फेल हो जाते हैं। अब इंजन के ख़राब होने से प्लेन का बैलेंस बिगड़ने लगता है और पीछे बैठे पैसेंजर काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। सारे पैसेंजर को स्टाफ शांत कराने की कोशिश करते हैं, उन्हें संभालने की कोशिश करते हैं कि सब कुछ नॉर्मल है। अब सुली और जेफ चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जहाज़ के दोनों इंजन में पंछी टकराए हैं और उनके अंदर चले गए हैं, जिसकी वजह से इंजन ने काफ़ी ज़्यादा भयंकर आग पकड़ ली है और वो कंट्रोल के बाहर हो गया है। अब जहाज़ तेज़ी से नीचे की तरफ गिरना शुरू हो जाता है और सारे जहाज़ के स्टाफ पैसेंजर को बोलते हैं कि आप लोग सीट बेल्ट बांध लीजिए। पैसेंजर को इसके बारे में कोई अभी जानकारी नहीं होती है कि प्लेन का दोनों इंजन ख़राब हो चुका है। अब ये दोनों लड़कियां आपस में बात कर ही रही होती हैं कि तभी प्लेन की लाइट ऑफ हो जाती है, जिससे कि सारे पैसेंजर और ज़्यादा डर जाते हैं। इस प्लेन को बचाने के लिए captain Sully aviation control room में संपर्क करते हैं और उन्हें बताते हैं कि हमारे जहाज़ एक पंछी के झुंड से टकरा गया है और हमने दोनों इंजन को खो दिया है, हमें वापस आना होगा। और कंट्रोल रूम का ऑफिसर जिसका नाम पैट्रिक होता है वो अपना सीनियर को बुलाता है और उनको ये सारी सिचुएशन के बारे में बताता है।
और जिसके बाद पैट्रिक कैप्टन को बोलता है कि आपको अलगार्डिया एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग के लिए तैयार होना पड़ेगा। फिर वो अलगार्डिया एयरपोर्ट पे स्टाफ को भी वार्न कर देता है और उनको अपनी सारी सुविधाओं के साथ तैयार रहने के लिए बोलता है। तभी कैप्टन ऑफिसर से बोलते हैं कि हम अलगार्डिया एयरपोर्ट तक नहीं पहुंच पाएंगे, उससे पहले हमारा प्लेन नीचे गिर जाएगा, हमें हडसन नदी पर ही लैंड करना होगा। लेकिन ऑफिसर उन्हें बोलता है कि आप वहां नहीं उतर पाएंगे। ये बोलते ही उनका प्लेन रडार से गायब हो जाता है और कनेक्शन टूट जाता है। इसके बाद पैट्रिक काफ़ी ज़्यादा निराश हो जाता है और उसके सीनियर बोलते हैं कि अब उस प्लेन को कोई नहीं बचा पाएगा क्रैश होने से। और एविएशन रूम में सभी लोग भगवान से प्रार्थना करने लगते हैं कि उस प्लेन को बचा ले। और पैट्रिक की आंखों में आंसू गिरने लगते हैं क्योंकि वो 155 लोगों की जान नहीं बचा पाया। लेकिन पैट्रिक हार नहीं मानता है। वो उस एरिया में उड़ने वाले सारे प्लेन से कांटेक्ट करता है और बोलता है कि आपने फ़्लाइट 1549 को देखा है किसी रूट पे, और तभी उसका कनेक्शन एक चॉपर से मिलता है। उसे वो चॉपर का पायलट बताता है कि उस एयरवे का एक जहाज़ हडसन नदी के ऊपर देखा गया है, वो नीचे की तरफ बहुत तेज़ी से गिरता जा रहा है। और पैट्रिक तुरंत ही 1459 से कांटेक्ट दोबारा करने की कोशिश करता है, लेकिन उसका वहाँ से कोई जवाब उसे नहीं मिलता है। अब वो उदास हो जाता है और उसका सीनियर उसे बोलता है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुम जाकर थोड़ा आराम करो, क्योंकि पैट्रिक इस हादसे से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था। और इसके बाद हम एक आदमी को देखते हैं जो कि कार से जा रहा होता है और वो अपनी विंडो से देखता है कि फ़्लाइट तेज़ी से नीचे आ रही है। और फिर एक बूढ़ा आदमी भी ये सारा हादसा, सारा नज़ारा देखता है कि प्लेन तेज़ी से हडसन नदी की तरफ गिरता जा रहा है। और इधर हमें प्लेन के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहां पर कैप्टन सारे यात्रियों से बोलते हैं कि अब हम टकराने वाले हैं, और ये सुनकर लोग बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं। सारे स्टाफ वाले लोग उन्हें बोलते हैं कि सब लोग अपना सर नीचे झुका लीजिए। और इसके बाद ये प्लेन काफ़ी तेज़ रफ्तार से नदी से टकराता है, जिससे कि काफ़ी तेज़ झटका लगता है और हम सोचते हैं कि ये प्लेन में अब कोई नहीं बच पाएगा और जहाज़ में काफ़ी अंधेरा हो जाता है। लेकिन तभी दोस्तों यहाँ पर चमत्कार हो जाता है। कैप्टन की 40 सालों का एक्सपीरियंस काम आ जाता है। कैप्टन ने जहाज़ को सही सलामत नदी में लैंड करवा दिया था। मतलब यहाँ पर कुछ लोग जहाज़ को ज़मीन पर भी लैंड नहीं करवाते और इस बंदे ने प्लेन को पानी में लैंड करवा दिया। ये कोई चमत्कार से कम नहीं होता है, इसलिए कहते हैं दोस्तों कि एक्सपीरियंस मैटर। और इसके बाद कैप्टन कॉकपिट के दरवाज़ा खोल के पीछे आते हैं और इमरजेंसी गेट खोल देते हैं। सभी लोगों से बोलते हैं कि जल्द से जल्द इवैक्यूएट हो जाइए और नीचे उतरना चालू कर दीजिए, क्योंकि जहाज़ में काफ़ी तेज़ी से पानी भरना शुरू हो जाता है। और इसके बाद सभी लोगों को लाइफ सेविंग जैकेट दिया जाता है, जिससे कि वो उसे पहन के नीचे उतरना चालू हो जाते हैं, क्योंकि नदी का पानी बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है। इसलिए कुछ बूढ़े लोग नदी में नहीं उतरना चाहते हैं, जिससे कि उनको लाइफ जैकेट दे के थोड़ा उनको गर्म रखा जा सके और उनकी जान बचाई जा सके।
अब सभी यात्री जहाज़ के दोनों विंग पर चढ़ना शुरू हो जाते हैं। कैप्टन जो अंदर यात्री फंसे होते हैं उन्हें उतरने में मदद कर रहे होते हैं और उन्हें धीरे धीरे उतारना चालू कर देते हैं। तभी उस नदी में एक शिप का ड्राइवर की नज़र उस जहाज़ पे पड़ती है जहां पे काफ़ी सारे लोग इकट्ठा हुए होते हैं। वो जल्दी से पुलिस डिपार्टमेंट से संपर्क करता है और उन्हें बताता है कि एक जहाज़ नदी में गिरा हुआ है। इधर एक रेस्क्यू हेलीकॉप्टर भी उसी टाइम वहां से निकल जाता है उन सभी लोगों को बचाने के लिए। दोस्तों यहाँ पर कुछ लोग इतना ज़्यादा डर जाते हैं कि वो तैर कर जाने लगते हैं, लेकिन ऐसा इम्पॉसिबल है। एक इतनी बड़ी नदी को तैर कर पार कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि यहाँ का पानी भी बहुत ही ज़्यादा ठंडा है। उनमें से कुछ लोग वापस बुला लिए जाते हैं, लेकिन अभी भी एक आदमी तैर कर जाने की कोशिश करता है। और इधर सभी पैसेंजर प्लेन की दोनों विंग पर खड़े होते हैं और ये सबसे अमेजिंग सीन इस मूवी में दिखाया गया है। और अब रेस्क्यू शिप भी यहाँ पर पहुँच चुका है इनके पास और धीरे धीरे कई सारे शिप भी पहुँच जाते हैं इनको बचाने के लिए। और इधर हेलीकॉप्टर भी पहुंच जाता है। जो आदमी यहाँ से नदी से तैर के जा रहा था वो हेलीकॉप्टर वाले उसे भी बचा लेते हैं। अब कैप्टन सभी को बचाने के बाद खुद प्लेन से बाहर आते हैं क्योंकि ये लोग की जान बचाना ही कैप्टन की फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। और फाइनली सभी लोगों को बचाने के बाद कैप्टन अपनी वाइफ को कॉल करके बताते हैं कि वो सही सलामत हैं। पहले तो उनकी वाइफ को पता नहीं होता कि एक्चुअल में हुआ क्या है, और जब वो न्यूज़ खोल के देखती हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनका प्लेन क्रैश हो गया है पानी में, और ये सुनकर वो पूरी तरह से शॉक हो जाती हैं। अब ये सारा मंजर देखकर बहुत सारे लोग रोने लगते हैं और ये उनके खुशी के आंसू होते हैं क्योंकि किसी को भी यकीन नहीं था कि वो बच पाएंगे। उन्हें लग रहा था कि वो प्लेन क्रैश हो जाएगा और उनकी जान चली जाएगी, लेकिन पायलट की बहादुरी की वजह से, उसके एक्सपीरियंस की वजह से सभी लोग आज ज़िंदा और सही सलामत हैं। और यहाँ पर कुछ लोग अपने घर पर अपने साथियों को, अपने रिश्तेदार को, अपने माँ बाप, अपने भाई बहन को फ़ोन करके बताते हैं कि वो ठीक हैं। इसके बाद कैप्टन और को पायलट दोनों एक किनारे पर खड़े होते हैं और हडसन नदी में अपने डूबते हुए जहाज़ को देखते हैं, जो कि इसमें थोड़ा इमोशनल सीन दिखाया गया है। और इधर कंट्रोल रूम में पैट्रिक को अभी भी यही लग रहा है कि फ्लाइट 1549 क्रैश हो गया है और सारे लोग मारे गए हैं, लेकिन तभी वहाँ पर उनका कलीग आता है और उन्हें बताता है कि सभी लोग सही सलामत बच गए हैं और कैप्टन ने फ़्लाइट को नदी में लैंड करा दिया है। इसके बाद दोनों पायलट का मेडिकल चेकअप होता है जिससे कि पता लगाया जा सके कि उन्हें कहीं चोट तो नहीं आई है। अब ये दोनों पायलट सभी की नज़रों में हीरो बन चुके थे। और जब ये लोग होटल में आते हैं तो होटल की जो मैनेजर होती है वो कैप्टन से पूछती है कि मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ। कैप्टन उसे बोलते हैं कि मेरे कपड़े ड्राई क्लीन करवा दीजिए। और ये सुनने के बाद मैनेजर उनसे बोलती है कि अरे सर, ये पूरा होटल आपका है, आप सिर्फ फरमाइश करिए, और उनको आकर गले लगा लेती है। वेल, ऐसा होना भी चाहिए क्योंकि कैप्टन ने इतने लोगों की जान बचाई है। और इस सीन के बाद कुछ एविएशन ऑफिसर कैप्टन और को पायलट को कुछ पूछताछ के लिए उन्हें ऑफिस बुलाते हैं ताकि इन्वेस्टिगेशन की जा सके कि ये प्लेन कैसे क्रैश हुआ।
और पता लगाया जा सके कि क्या पायलट की इसमें गलती थी या फिर नहीं थी। जब ये लोग वहाँ पर जाते हैं तो उन दोनों से वहाँ पे काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं और उसमें से एक ऑफिसर सुली से पूछता है, उसको बताता है कि हमारे इंजीनियर ने इस सारी चीज़ों की इन्वेस्टिगेशन करी है और उसे पता चला है कि एयरप्लेन काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पर था, लेकिन फिर भी आपने उसे अलगाडिया एयरपोर्ट पर नहीं उतारा, ऐसा आपने क्यों करा? तो सुली बोलता है कि इंजीनियर पायलट नहीं होते हैं और वो वहाँ उस समय नहीं थे, वहाँ उस समय मैं था और मैंने क्या सिचुएशन फेस करी उसे उनके बारे में कुछ पता नहीं है। इसके बाद ऑफिसर कैप्टन से बोलते हैं कि हम आपको एक कंप्यूटर सिमुलेशन दिखाएंगे जिसमें हम वही सब परिस्थितियों को टेस्ट करेंगे कि कैसे हुआ और क्या हुआ, क्या प्लेन को नदी में उतारने की ज़रूरत थी या फिर नहीं थी। कैप्टन बोलते हैं कि ठीक है, मैं पहले उसे टेस्ट करूंगा, लेकिन ऑफिसर उन्हें वो टेस्ट करने को मना कर देते हैं। वो उसे गोपनीय रखना चाहते थे। अब की मीटिंग ख़त्म हो जाती है और कैप्टन वहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन जब वो अपने होटल में पहुँचते हैं तो उन्हें वहाँ पे हज़ारों की तादाद में न्यूज़ रिपोर्टर मिलते हैं और यहाँ पर सुली उनके सवालों को इग्नोर करके अपने रूम में चले जाते हैं। अब कैप्टन को कई सारे विजन आने लगते हैं जिसमें वो प्लेन को लैंड कराते हैं, लेकिन वो प्लेन लैंड नहीं होता और एक बिल्डिंग से क्रैश हो जाता है। वेल गाइज, ये सारी चीज़ें उनकी टेंशन की वजह से हो रहा था। अब वो अपनी वाइफ को फ़ोन करते हैं और उनकी वाइफ बोलती है कि हमारे घर के बाहर काफ़ी ज़्यादा रिपोर्टर इकट्ठा हो गए हैं जो कि मुझसे सवाल पे सवाल पूछे जा रहे हैं। तो कैप्टन उनसे बोलते हैं कि तुमको उनके सवालों के जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन सब चीज़ों से कैप्टन बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि सभी लोग उनसे सवाल करने लगे थे और कहीं ना कहीं कुछ लोग उनको हीरो भी मानते थे। ये सब देखकर वो डिसाइड करते हैं कि वो अपने दोस्त और प्लेन के पायलट जेफ से मिलने जाएंगे। वो रात में उससे मिलने जाते हैं और वो उसे बोलते हैं कि मेरे 40 साल के अनुभव को पीछे रखकर ये लोग सिर्फ 260 सेकंड की गलती को देख रहे हैं। अब सुली बोलते हैं कि उन लोगों को इस चीज़ का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है, अगर मैंने पानी की जगह प्लेन को ज़मीन में उतारा होता तो एक भी लोग की जान नहीं बच पाती। इसके बाद सुली एक रिपोर्टर को इंटरव्यू दे रहे होते हैं और रिपोर्टर उनसे पूछती है कि आपको कितने सालों का एक्सपीरियंस है विमान को उड़ाने का। सुली बताते हैं कि मुझे 42 सालों का एक्सपीरियंस है और यही मेरा जीवन है। कैप्टन यहाँ पर बात करते करते वो अपने यंग डेज में चले जाते हैं जहाँ पर वो छोटे होते हैं और विमान को उड़ा रहे थे। उनकी अच्छी उड़ान को देखकर उनके गुरु काफ़ी उनकी तारीफ़ करते हैं और खुश होते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि जेफ और सुली को दोबारा बुलाया जाता है पूछताछ करने के लिए और उनसे फिर से दोबारा वही सारे सवाल पूछे जाते हैं जिनसे ये लोग नाराज़ हो जाते हैं। जेफ बोलता है कि अगर कैप्टन ने जहाज़ को पानी में उतारने का फैसला नहीं लिया होता तो हम लोग यहाँ पर ज़िंदा नहीं बैठे होते। कैप्टन जेफ को शांत कराते हैं और उस सिमुलेशन के बारे में बोलते हैं। वो बोलते हैं कि उसे चेक करना चाहते हैं वो, लेकिन वहाँ पर एक लेडी ऑफिसर बोलती है कि हमें उस सिमुलेशन को अभी गोपनीय रखना पड़ेगा क्योंकि हमारी मीडिया में काफ़ी बदनामी हो चुकी है।
और वो नहीं चाहते कि उनकी और ज़्यादा बदनामी हो। वो लेडी ऑफिसर बताती कि अभी प्लेन का एक इंजन पानी में है और जब तक वो नहीं निकल जाता हम उसकी इंस्पेक्शन नहीं कर सकते। जब हम दूसरा इंजन निकाल लेंगे और हमें पता चल जाएगा कि वो ख़राब था या नहीं, तब हम इस बात के नतीजे पर पहुंच पाएंगे कि आपकी इसमें गलती थी या फिर नहीं थी। और इसके बाद वो दिन आ जाता है जब इन लोगों की सुनवाई की तारीख आ जाती है। वो सिमुलेशन भी रेडी कर लिया जाता है। कैप्टन सुली और जेफ दोनों लोग को डिपार्टमेंट और ट्रांसपोर्टेशन के हेडक्वार्टर पहुंच जाते हैं, जहां पे काफ़ी सारे लोग बैठे होते हैं। ये सभी लोग एविएशन कंट्रोल रूम के होते हैं या फिर इनके सीनियर ऑफिसर भी होते हैं। वहाँ पर बैठी एक लेडी ऑफिसर बोलती है कि पायलट कैबिन की वॉइस रिकॉर्डिंग सुनने से पहले हम लोग एक बार उस दुर्घटना का सिमुलेशन में देखना चाहेंगे वो कैसे हुआ। या इसके बाद अब वो लोग सिमुलेशन को स्टार्ट होता है। दोस्तों, ये सिमुलेशन दिखाने का एक ही मतलब होता है कि अगर कैप्टन ने प्लेन को वापस रनवे पर लैंड किया होता तो क्या वो सही सलामत लैंड हो पाते या फिर प्लेन क्रैश हो जाता। ये सारे सिमुलेशन एक कंप्यूटर के कैलकुलेशन के ज़रिए किया जा रहा था। फाइनली वो सिमुलेशन स्टार्ट किया जाता है, जिसके बाद सभी पंछी आके उस प्लेन से टकराते हैं और जैसे जैसे वो इंसिडेंट हुआ था वैसे वैसे हर चीज़ की जाती है, लेकिन लास्ट में वो प्लेन सही तरह से लैंडिंग एयरपोर्ट पे कर लेता है। सो अगर हम सिमुलेशन को फॉलो करें तो इसमें कैप्टन की गलती थी, वो चाहते तो प्लेन को लैंड करवा सकते थे सही सलामत। और इसके बाद दूसरे सिमुलेशन को भी शुरू किया जाता है जिसमें कि प्लेन सही सलामत रनवे पे वापस आ जाता है। अब ये देखकर वहाँ पर बैठे लोग सोच में पड़ जाते हैं और फिर एक ऑफिसर बोलता है कि कैप्टन से कि हमें आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, लेकिन कैप्टन उसे समझाते हैं, उसे बोलते हैं कि ये सिमुलेशन गलत है, ये सिर्फ एक कंप्यूटर है जिन्हें दो लोग चला रहे हैं, जिन्हें असली प्लेन उड़ाने का ज़रा भी एक्सपीरियंस नहीं है, इनके अंदर मानव जाति का कोई डर नहीं दिखता, इन लोगों के पीछे कोई भी पैसेंजर नहीं बैठा है तो उनकी जान कैसी बचा जाए इन लोगों को सिमुलेशन के ज़रिए पता नहीं लग सकता। इन लोगों को सिर्फ ऑर्डर दिया गया है कि वापस आ जाओ और इन्हें डिसीज़न लेने का भी टाइम नहीं दिया गया है। हमें उस टाइम डिसीज़न लेना पड़ा था और जिस घबराहट वाली सिचुएशन में हमने गुजरना पड़ा था ये लोग उसे फील नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये एक नकली लैंडिंग है और इन्हें पता है कि इनकी वजह से किसी की भी जान नहीं जाएगी। जेफ बोलता है कि ये कोई वीडियो गेम नहीं है, ये जीवन और मृत्यु की बात है, लेकिन ये लोग किसी तरह से इन दोनों पायलट को गलत साबित करना चाहते थे। अब जेफ बोलता है कि इन पायलट को कितना टाइम दिया गया है डिसीज़न लेने के लिए, तो सीनियर ऑफिसर बोलता है कि 35 सेकेंड और सुली बोलता है कि 35 सेकेंड इतने बड़े डिसीज़न लेने के लिए सिर्फ 35 सेकेंड बहुत ही ज़्यादा कम है। हमने करीब 300 सेकेंड का समय लिया था डिसीज़न लेने के लिए। जब 300 सेकेंड का डिसीज़न लेने के बाद दोबारा सिमुलेशन स्टार्ट किया जाता है तो इस बार प्लेन कंप्यूटर में भी क्रैश हो जाता है, जिससे कि सभी को लगने लगता है कि कैप्टन ने सही डिसीज़न लिया है। उन्हें कैप्टन की बातों पर यकीन हो जाता है, उन्हें ये सारी चीज़ें सही लगने लगती है। इसके बाद अब वहाँ पर एक ऑफिसर सभी को हेडसेट पहनने के लिए बोलता है और CVR सुनने के लिए बोलता है। CVR का मतलब होता है दोस्तों कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डिंग। जो भी इन लोगों ने दुर्घटना के टाइम बातें की है वो सभी उस वॉइस रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड हो गई है। अब CVR को प्ले किया जाता है और सभी लोग CVR को सुनते हैं, जिसमें कि हर चीज़ को डिटेल में दिखाया गया है कि कैसे पंछी आके इनके प्लेन से टकराते हैं और इनका क्या क्या बातें होती है।
कैप्टन को ऑर्डर मिलता है, हम देखते हैं कि उस टाइम कैप्टन को ऑर्डर मिलता है कि प्लेन को रनवे पर लैंड किया जाए, लेकिन जैसे ही वो प्लेन को मोड़ते हैं उनका प्लेन बहुत ही नीचे होता है और वो कैप्टन सुली को पता चल जाता है कि हम रनवे तक नहीं पहुंच पाएंगे, इसलिए वो अपने प्लेन को हडसन नदी पर ही लैंड करा देते हैं, जो कि बिल्कुल सही डिसीज़न था। इस कारण सभी यात्रियों की जान बच पाई। और अब ये रिकॉर्डिंग सुनने के बाद कैप्टन और जेफ बाहर आ जाते हैं उस हॉल से। अब थोड़ी देर होने के बाद ब्रेक लिया जाता है और दोनों को दोबारा हॉल में बुलाया जाता है। वो मीटिंग फिर से शुरू होती है और लेडी ऑफिसर बोलती है कि अभी अभी हमने उस जहाज़ के दूसरे इंजन को पानी से बाहर निकाला है और हमने उसकी जांच की है। हमें पता चला है कि इंजन पूरी तरह से ख़राब और क्षतिग्रस्त हो चुका है और कैप्टन सुली का फैसला बिल्कुल सही था और अगर वो ऐसा नहीं करते तो उस जहाज़ में बैठे 155 लोगों की जान नहीं बच पाती। तो कैप्टन बोलते हैं कि उन्होंने ये अकेले नहीं किया, उनके साथी जेफ, एयर होस्टेस और जिन लोगों ने उन्हें पानी से बाहर निकाला, वहाँ पे खड़ी पुलिस, वो सभी का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। में को पायलट जेफ से भी पूछा जाता है कि क्या वो इस बारे में कुछ और बताना चाहेंगे, क्या वो दोबारा ऐसा करेंगे अगर ऐसी सिचुएशन आती है। तो जेफ बोलते हैं कि हाँ, मैं ऐसा जुलाई में दोबारा करना चाहूँगा। तो सभी लोग इस बात से हंसने लगते हैं क्योंकि जुलाई में गर्मी होती है और सभी लोग को हडसन नदी में नहाने का मौका मिल जाता। वेल, ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है और ये पूरी कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है और हम असली कैप्टन सुली को देखते हैं और इस हमें पता चलता है कि कभी कभी अच्छे काम करने के बाद भी हमें कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन अगर हमने सही डिसीज़न लिया है तो हमें कोई गलत साबित नहीं कर सकता। वेल गाइज, आपको मूवी कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा इमोशनल मूवी थी और काफ़ी बेहतरीन और अमेजिंग मूवी थी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much watching, peace out.